आपका स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज के इस वीडियो में बात करेंगे हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला में JOIT, JO account clerk, data entry operator, JE, LT, conductor, JBT चौकीदार सहित 146 पदों पर होने वाली भर्तियों की। आपको जानकर बहुत हैरानी होने वाली है कि बीते चार सालों से यह भर्तियां चल रही है। 2020 में नोटिफिकेशन आई थी, उसके बाद 2022 में री एडवर्टाइज किया था इन पोस्ट को और अब फिर से 2024 में री एडवर्टाइज किया जा रहा है 146 वेकेंट पोस्ट को। पिछले कल मतलब कि शनिवार को मीटिंग हुई है हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में और वहाँ पर उन्होंने यह फैसला लिया है कि अब हम इन पदों को दोबारा से भरने वाले हैं और नवंबर महीने में नोटिफिकेशन जारी करने वाले हैं। कौन-कौन से पद रहने वाले हैं और क्या रहेगी क्वालिफिकेशन, पिछली बार कितनी पोस्ट थी और कितनी फिल हो चुकी है, कितनी खाली है, सब के बारे में आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आप अगर हिमाचल में तैयारियां कर रहे हैं किसी भी एग्जामिनेशन की तो आप हमारी ऐप के ऊपर चल रहे स्पेशल ऑफर का फ़ायदा उठा सकते हैं। हमारी ऐप के ऊपर आपको सभी कोर्सेज मात्र निन्यानवे रुपये में मिलने वाले हैं, जिसमें आपको J I T post code नौ सौ पैंसठ, J V T TET, J V T commission, T G T commission, T G T TET और J V accounts, allied, police constable, panchayat सचिव, जिसके 200 कुछ पद बहुत जल्द भरे जाने वाले हैं। और इसके अलावा हिमाचल पटवारी तो मैंने आपको बता ही दिया है। साथ में आप हिमाचल में जितने भी एग्जामिनेशन होने वाले हैं उनके लिए current affair, mock test, courses buy कर सकते हैं। आपको सभी कोर्सेज मात्र निन्यानवे रुपये में मिलने वाले हैं और इन कोर्सेज में आपको PDF notes, subject wise MCQ test, mock test और जब एग्ज़ाम आपका नज़दीक होता है तो आपको मॉक टेस्ट प्रोवाइड करवाए जाते हैं। इसके अलावा आपको वीडियो रिकॉर्डेड क्लासेस और जिस भी एग्जामिनेशन जैसे लाइक एज हिमाचल प्रदेश पटवारी की नोटिफिकेशन आती है या पुलिस कांस्टेबल की नोटिफिकेशन आती है तो आपको वहाँ पर हम लाइव क्लासेस का भी प्रावधान शुरू कर रहे हैं। तो ये सब कुछ आपको मिलेगा हमारी Android App के ऊपर। हमारी Android App का लिंक मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या आप गूगल प्ले स्टोर पर जाकर भी सर्च कर सकते हैं GovtJobs4you app को इंस्टॉल कीजिए, रजिस्ट्रेशन कीजिए और कोई भी कोर्स में ज्वाइन हो जाइए। बात करते हैं आज के इस जॉब नोटिफिकेशन की। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला में जल्द कर्मचारियों की कमी दूर होने वाली है। वैसे चार सालों से कमियां दूर नहीं हुई है, मैं बस आपको न्यूज़ यहाँ पर बता रहा हूँ कि क्या न्यूज़ में छपा है। विश्वविद्यालय में कर्मचारियों के 146 पद भरे जाने वाले हैं। इन पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया नवंबर में शुरू की जाएगी। शनिवार को विश्वविद्यालय की कार्यकारी परिषद की इस बैठक में यह फैसला लिया गया है। बैठक विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर एस पी बंसल की अध्यक्षता में हुई है। वैसे एक आरटीआई के अकॉर्डिंग इस भर्ती प्रक्रिया में जितना रेवेन्यू या जितनी फ़ीस इकट्ठा हुई है वो अप्रॉक्सीमेट साढ़े चार करोड़ रुपए है, जो 2020-2022 में विश्वविद्यालय ने इकट्ठा की है। और इस बार भी बहुत ज़्यादा इकट्ठा करने वाले हैं क्योंकि फ़ीस हज़ारों में है, बारह सौ रुपये या दो हज़ार रुपये फ़ीस विश्वविद्यालय रखता है। इन पदों को चरणबद्ध तरीके से भरा जाएगा। हालांकि विश्वविद्यालय प्रशासन ने वर्ष 2020 में कर्मचारियों के दो सौ चौहत्तर पदों को भरने के लिए विज्ञापन जारी किया था और उसमें बावन हजार अभ्यर्थियों ने अपना आवेदन किया था और साढ़े चार करोड़ रुपए एचपीयू को उस समय फीस के रूप में दिए थे। चार साल हो चुके हैं, अभी तक उसकी लिखित परीक्षा नहीं हुई है और अब वो फिर से री एडवर्टाइज वो पद होने वाले हैं। हाँ, इसमें 92 पोस्ट जो प्यून की थी वो भरी जा चुकी है, रिमेनिंग पोस्ट अभी तक नहीं भरी है और ना ही उनका एग्ज़ाम हुआ है। तो ये है न्यूज़पेपर कटिंग, आप इसको चेक कर सकते हैं। नोटिफिकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां पर आपको ये न्यूज़पेपर कटिंग मिल जाएगी। इसके अलावा जो दो सौ चौहत्तर पद 2020-22 में निकले थे तो वो कुछ इस तरह से रहने वाले हैं। आपने अगर उस समय अप्लाई नहीं किया था तो आप इस बार अप्लाई कर सकते हो और जिन्होंने पहले अप्लाई किया था मे बी उनको अब अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं होगी और उनको फीस देने की ज़रूरत भी नहीं होने वाली है। बावन हज़ार बच्चे पहले थे जिन्होंने अप्लाई करके रखा हुआ था। तो इसमें लॉ ऑफिसर की तीन पोस्ट थी, असिस्टेंट लाइब्रेरियन की दो पोस्ट, Clerk की चौवन पोस्ट थी, जेवाईटी की सैंतीस पोस्ट, जे अकाउंट्स के चार पोस्ट, एलटी लैंग्वेज टीचर की एक पोस्ट, डेटा एंट्री ऑपरेटर की तीन पोस्ट, जेई सिविल की सात पोस्ट, जेई इलेक्ट्रिकल की तीन पोस्ट, कंडक्टर की दो पोस्ट, JBT की दो पोस्ट, ड्राइवर की यहाँ पर एक पोस्ट जो कि हैवी व्हीकल की थी, ड्राइवर लाइट मोटर व्हीकल की पांच पोस्ट यहाँ पर रहने वाली है। इसके अलावा यहाँ पर एक पोस्ट एएनएम की भी थी। प्यून के बानवे पद थे जो कि भरे जा चुके हैं। इसके अलावा चौकीदार के अट्ठाईस पद थे, माली के सात पद, बेलदार के दो पद, मैस हेल्पर के छः, सीवरमैन के तीन पद यहाँ पर भरे जाने वाले हैं। इसके अलावा लाइब्रेरियन का भी एक पद यहाँ पर भरा जाने वाला था। Assistant librarian HPU main library Shimla में भी दो पद भरे जाने वाले हैं। असिस्टेंट लाइब्रेरियन रीजनल धर्मशाला में भी एक पोस्ट यहाँ पर भरी जाने वाली है। मेडिकल ऑफिसर डेंटल का एक पद है, मेडिकल ऑफिसर एलोपैथी का एक पद था और असिस्टेंट आर्किटेक्ट का एक पद, पब्लिक रिलेशन ऑफिसर का भी एक पद, सिस्टम एनालिस्ट का भी एक पद, कंप्यूटर प्रोग्रामर के दो पद यहाँ पर रहने वाले थे। तो ये पोस्ट 2022 में आई थी और उससे पहले 2020 में आई थी, मतलब कि चार साल से एचपीयू इस भर्ती प्रक्रिया को आगे बढ़ा ही नहीं पा रहा है। नोटिफिकेशन निकालता है, उसके बाद फिर री नोटिफिकेशन निकालता है और फिर अब नोटिफिकेशन री एडवर्टाइज के तौर पे रिलीज होने वाली है। तो हिमाचल के युवाओं को थोड़ा सा जगना पड़ेगा और यहाँ पर भी बहुत से युवाओं ने इसके ऊपर आवाज़ उठाई थी और एक युवा ने यहाँ पर आरटीआई लगाई थी और उस आरटीआई के अनुसार मैंने आपको बताया कि साढ़े चार करोड़ रुपए की फ़ीस एचपीयू के पास इकट्ठा हुई है और बावन हज़ार बच्चों ने अप्लाई करके रखा है। और इस बार यह आंकड़ा कम से कम लाख डेढ़ लाख पार जाने वाला है, क्योंकि बहुत से बेरोज़गार हिमाचल के युवा वेट कर रहे हैं भर्तियों का। हिमाचल में कोई भर्ती अभी तक नहीं है। हिमाचल में आज जूनियर ऑडिटर का एग्ज़ाम हो गया और इसके बाद कोई भी एग्ज़ाम हिमाचल में मे बी नहीं होने वाले हैं क्लास थ्री के। तो आप पे स्केल यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि कितना पे स्केल आपको वहाँ पर दिया जाने वाला था। Clerk के चौवन पद है और मे भी इस बार कुछ पद यहाँ पर इंक्रीज हो जाए, क्योंकि चार साल में कोई ना कोई वैकेंसी तो खाली हुई ही होगी, कोई ना कोई तो रिटायर हुआ ही होगा। तो उस समय अनरिजर्व के लिए 25 पोस्ट थी, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 8 पोस्ट थी, एससी के लिए 11, एसटी के लिए 4, ओबीसी के लिए 6 और पे स्केल आपका ये पुराना पे स्केल है तो मैं नहीं बताऊंगा यहाँ पर। और अगर बात करें क्वालिफिकेशन की तो आप किसी भी स्ट्रीम में ग्रेजुएट होने चाहिए और आपकी टाइपिंग स्पीड 30 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए थी इंग्लिश लैंग्वेज में, और हिंदी में अगर आप टाइपिंग करना चाहते हो तो 25 वर्ड्स पर मिनट आपकी टाइपिंग हिंदी में होनी चाहिए। जे ओ I T में सैंतीस पद थे, जिसमें कि जनरल के लिए 18 पोस्ट, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 3 पोस्ट, एससी के लिए 7, एसटी के लिए 1, ओबीसी के लिए 8 पोस्ट थी। इस पोस्ट के लिए आप कम से कम बारहवीं पास होने चाहिए और आपकी टाइपिंग स्पीड 30 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए इंग्लिश में और 25 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए हिंदी में। जे ओ अकाउंट्स तो आपको पता है कि आप आ, कम से कम बी कॉम होने चाहिए 50% अंकों के साथ। चार पोस्ट, इसमें कि एक एससी के लिए और तीन अनरिजर्व रहने वाली है। एलटी की एक पोस्ट यहाँ पर थी जो कि अनरिजर्व थी। इसके अलावा डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आप कम से कम बारहवीं पास होने चाहिए और छः महीने का आपके पास कोई भी डिप्लोमा होना चाहिए कंप्यूटर का। यहाँ पर ये तीनों ही पोस्ट अनरिजर्व रहेगी। जेई सिविल की सात पोस्ट है, जिसमें कि अनरिजर्व के लिए तीन, एससी के लिए एक, ओबीसी के लिए एक, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए एक पोस्ट यहाँ पर रहने वाली है। आपके पास डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग का। जे इलेक्ट्रिकल की तीन पोस्ट थी और यहाँ पर भी आपके पास डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का। कंडक्टर की दो पोस्ट है और इसमें एक एससी एक ओबीसी की है, जिसमें आप बारहवीं पास होने चाहिए और आपके पास वैलिड कंडक्टर लाइसेंस होना चाहिए। अगर आप एचपीयू में कंडक्टर की पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अपना कंडक्टर का लाइसेंस बनवा लीजिएगा। JBT की दो पोस्ट, एक अनरिजर्व एक एक्स सर्विसमैन है और ड्राइवर हैवी व्हीकल की एक पोस्ट जो कि एससी के लिए रिजर्व रहेगी। ड्राइवर लाइट मोटर व्हीकल की पांच पोस्ट है, एक एससी, एक अनरिजर्व, एक एसटी, एक ओबीसी, एक इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन। दसवीं पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए। एएनएम, इसमें आप दसवीं पास होने चाहिए और एक या डेढ़ साल आपके पास मल्टीपर्पज़ हेल्थ वर्कर का ट्रेनिंग कोर्स आपने किया हुआ होना चाहिए। देखिए प्यून की जो पोस्ट है वो फिलअप हो चुकी है तो यहाँ पर मैं नहीं बताऊंगा। चौकीदार की 28 पोस्ट थी, जिसमें 13 जनरल, तीन इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, छः एस सी, एक एस टी, पाँच ओ बी सी।
और pay scale daily wages basis आप दसवीं पास होने चाहिए। माली की सात पोस्ट आप दसवीं पास माली के लिए होने चाहिए। बेलदार की दो पोस्ट आप दसवीं पास, सॉरी यहाँ आठवीं पास आप होने चाहिए। मैथ्स हेल्पर की छः पोस्ट यहाँ पर आप आठवीं पास होने चाहिए। सीवरमैन के तीन पोस्ट यहाँ पर आप आठवीं पास होने चाहिए। एज आपकी वही रहेगी अठारह से पैंतालीस में भी जिन्होंने पहले अप्लाई किया हो दो हज़ार बीस बाईस में, उनको कुछ एज में रिलैक्सेशन एक्स्ट्रा दी जा सके। एप्लीकेशन फ़ीस तो उस समय बहुत ज़्यादा थी, जैसे दो हज़ार और एक हज़ार फॉर कैटेगरी बी की जो पोस्ट थी, कैटेगरी सी में बारह सौ रुपये फ़ीस और रिज़र्व के लिए छः सौ रुपये फ़ीस थी। तो नोटिफिकेशन नवंबर बोल रहे हैं तो वेट करते हैं नवंबर में नोटिफिकेशन आती है कि नहीं आती, क्योंकि हिमाचल में भरोसा किसी का भी नहीं रहा है कि कौन सी नोटिफिकेशन कब आने वाली है।